हेलो एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं diagrammatic representation of data. Last class में हमने ये देखा था कि डेटा का हम कलेक्शन करते हैं, फिर उसकी कैसे हम एनालिसिस या क्लासिफिकेशन करते हैं, उसके बारे में हम बात कर रहे थे। अभी हम करते हैं डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन, मतलब कि डेटा को डायग्राम में कैसे रिप्रेजेंट करें। देखो क्या होता है, जब हम डेटा को डायग्राम या चार्ट में लिखते हैं तो उसका फायदा क्या होता है? फायदा ये होता है कि वो समझ में आसानी से आ जाता है। जैसे आपने क्रिकेट मैच तो देखा ही होगा, क्रिकेट मैच में आपने देखा होगा कि आ, पाई चार्ट का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें ऐसा बताया जाता है कि आ, किस साइड उन्होंने कितना खेला है वगैरह वगैरह, इस तरीके से। या फिर ऐसे इनका रिकॉर्ड दिखाया जाता है कि इन्होंने किस मैच में कितने रन बनाए, ठीक है। तो एक ये सब चीज़ें समझना आसान हो जाएगा अगर आपको पता होगा पाई चार्ट क्या होता है, बार डायग्राम क्या होता है, लाइन चार्ट क्या होता है, तो आपको क्रिकेट में इसकी स्टेट समझने में मजा आएगा। उसके अलावा आप शेयर मार्केट में अगर डील करते हैं तो शेयर मार्केट में भी लाइन चार्ट और पाई चार्ट इनका सबका इस्तेमाल किया जाता है, तो वहाँ पे भी आपको बहुत मजा आएगा। तो बहुत सी चीज़ें हैं जहाँ पे अगर आप इन चीज़ों को समझते हैं तो फिर आगे चल के वो चीज़ें आपके लिए बेटर काम में आएगी। जब आप कंपनी में जॉब करेंगे, वहाँ पे आपको रिपोर्ट बनानी होगी, प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना के देनी होगी, तब भी इनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं, राइट। तो इसलिए ये समझना आपके लिए जरूरी है। The representation of statistical data through the charts, diagram and pictures is another attractive. देखो क्या फीचर है इसका कि ये अट्रैक्टिव लगता है और अल्टरनेटिव मेथड है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Unlike the first two methods of representation, पहले दो मेथड ये कौन से हैं सर, बताया था लास्ट क्लास में, टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन और टेबुलेशन प्रेजेंटेशन। तो जैसे उसमें डेटा को प्रेजेंट किया जाता था वैसे ही डायग्राम में प्रेजेंट किया जाता है। उनका पर्पज भी ये था कि इजी हो जाए, इनका पर्पज भी ये है कि इजी हो जाए। तो ये एक कॉमन प्रोसेस है, ठीक है। आइए, ठीक है, अब सवाल ये आता है कि सर सब में बेस्ट कौन सा है, ठीक है। तो मैं मानता हूं कि सब में से बेस्ट है टेबुलेशन। टेबुलेशन सबसे बेस्ट होता है। क्यों? क्योंकि वो एक्यूरेट भी होता है, वो इजी भी होता है और आसान भी होता है, ठीक है। तो देखो क्या लिखा है, कंपेयर टू द टेबुलेशन, क्या लिखा है यहाँ पे, compare to the tabulation this is less accurate. Diagram थोड़ा सा एक्यूरेट कम होता है। क्यों? क्योंकि डायग्राम को स्केल के हिसाब से बनाया जाता है। अब देखने वाला उसको जल्दी से स्केल के हिसाब से समझ पाए या ना समझ पाए, ये मुश्किल है। टेबल में समझना आसान है क्योंकि टेबल में नंबर्स लिखे हुए रहते हैं, राइट। तो इसलिए टेबुलेशन सबसे इजी है। आइए, तो देखो यहाँ पे भी ये लिखा है कि अगर प्रायोरिटी की बात करें तो हम टेबुलेशन को प्रायोरिटी देंगे। तो पहला टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन, दूसरा टेबुलेशन और तीसरा डायग्रामेटिक। और सबसे बेस्ट क्या है? टेबुलेशन, राइट। आगे आइए सर, इस चैप्टर में तीन तरीके के डायग्राम आपको समझाए जाएंगे। पहला है लाइन डायग्राम, जिसमें ऐसे और ऐसे एक लाइन के जरिए रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। दूसरा है बार डायग्राम, जिसमें बार के जरिए रिप्रेजेंट किया जाता है। और तीसरा है पाई चार्ट, जिसमें एक 360 डिग्री के सर्कल पे चीजों को एक्सप्लेन किया जाता है, राइट। तो ये हो जाते हैं तीन तरीके के आपके डायग्राम। सबसे पहले बात करते हैं लाइन चार्ट की। लाइन चार्ट में हम रेक्टेंगुलर एक्सिस लेते हैं, मतलब ऐसा एक एक्सिस लेते हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं rectangular axis. Along with the abscissa we take the independent variable x और टाइम, ठीक है। तो ये होता है वेरिएबल x, ये होता है वेरिएबल y, right, okay. और इसके हिसाब से हम पॉइंट आउट कर देते हैं। बहुत सिंपल सा है, कैसे, आइए एक चार्ट से समझा देते हैं। देखिए, एक फैक्ट्री है और वहां पे गाड़ियां बनती है, मोटर कार बनती है, ठीक है। अब 2011-12 में उसमें मोटर कार कैसे बनी? जनवरी में 70 गाड़ियां बनी, फरवरी में 90, फिर 80, फिर 120, ऐसे 12 महीनों में इतनी इतनी गाड़ियों का प्रोडक्शन हुआ। अब इस प्रोडक्शन को आपको लाइन चार्ट पे डालना है, तो कैसे करेंगे? नीचे जो मैंने आपको बताया एक्स एक्सिस होता है और ऊपर जो वाई एक्सिस होता है। एक्स एक्सिस का इस्तेमाल जनरली टाइम के लिए किया जाता है, तो वैल्यू या टाइम के लिए किया जाता है, और वाई एक्सिस जो है वो फ्रीक्वेंसी या फिर वैल्यूज के लिए किया जाता है। तो टाइम हो गया जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, राइट, ओके। और जबकि इधर इधर आ गया प्रोडक्शन। अब देखिएगा जनवरी के सामने 70 प्रोडक्शन हुआ तो 70 पे डॉट लगा दीजिए, ठीक है। बनाते कैसे, ये तो इन्होंने बना के दे दिया, आपको कैसे बनाना है। तो जनवरी में 70 प्रोडक्शन हुआ तो 70 के ऊपर डॉट लगा दीजिए। फरवरी में 90 प्रोडक्शन हुआ तो 90 के ऊपर डॉट लगा दीजिए, ठीक है। मार्च में 80 प्रोडक्शन हुआ तो 80 के ऊपर डॉट लगा दीजिए। इस तरीके से आप डॉट लगाते जाइए और लास्ट में इन सारे डॉट को मैचअप कर दीजिए। जब आप सारे डॉट को मैचअप करेंगे तो ऑटोमेटिक लाइन चार्ट बन के तैयार हो जाएगा। ओके, अब क्योंकि ये जो अप एंड डाउन है इसको लाइन से रिप्रेजेंट किया जा रहा है, इसलिए इसको लाइन चार्ट बोलते हैं। अगर इसी अप एंड डाउन को हम बार के जरिए रिप्रेजेंट करते तो it becomes, it becomes bar diagram, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। बार डायग्राम, और मैंने ऑलरेडी बताया आपको, फर्क कुछ नहीं है, फर्क प्रेजेंटेशन का है। तो the simplest type of graph is the bar diagram, ये सबसे सिंपल है। तो ये एक एमसीक्यू पूछ सकते हैं कि सबसे सिंपल डायग्राम कौन सा है, तो आप कहेंगे बार डायग्राम है, ठीक है। It is specifically useful in comparing qualitative data और क्वांटिटेटिव डेटा। क्रिकेट मैच में आपने इसका बहुत इस्तेमाल देखा होगा, क्रिकेट मैच में बहुत इस्तेमाल आपने इसका देखा होगा। आगे आइए, bar diagram is a graph on which data are presented in the form of bars. Form किस रूप में प्रेजेंट किया जाता है? बार्स के रूप में प्रेजेंट किया जाता है। अगेन इसमें भी दो एक्सेस होंगे, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, ठीक है। तो एक्स पे हम वैल्यूज लिखेंगे और वाई पे क्या लिख देंगे हम? एक्स पे टाइम लिख देंगे, वाई पे वैल्यूज लिख देंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं। It should be seen that the bars are neither too short or not too long. जो आप बार बनाएंगे वो बहुत छोटे भी ना हो, बहुत बड़े भी ना हो, एक बैलेंस रूप में उसको लेके चलना है। The scale should clearly indicate the baseline and clearly shown. मतलब आप जो वैल्यूज वगैरह डालेंगे वो प्रॉपरली दिखनी चाहिए, ठीक है। बार्स may be drawn horizontally और वर्टिकली। बार्स को दोनों तरीके से बनाया जा सकता है, हॉरिजॉन्टली भी और वर्टिकली भी। ओके, आगे चलें, चलिए भाई, बाकी इसमें कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है। आ, सीधे आ जाइए आप यहाँ पे कि कितने टाइप के बार डायग्राम होते हैं, इनके नाम आपको जरूर याद रखने हैं, और कुछ याद रखें ना रखें, नाम जरूर याद रख लीजिएगा। जैसे कि simple bar diagram, multiple bar या ग्रुप बाय बार डायग्राम हो गया, एक सब डिवाइडेड हो गया, एक परसेंटेज सब डिवाइडेड हो गया, एक डेविएशन और बायलेटरल बार डायग्राम हो गया, और एक ब्रोकन बार्स हो गया। क्या कैसे समझिएगा। पहला है simple bar diagram. Simple bar diagram क्या है, देखिए ये आपने बनाया, ठीक है, आपने एक्सिस बनाया एक्स एंड वाई, ठीक है, इसमें आपने बार बनाए, ये हो गया एक बार, ये दूसरा बार, ये तीसरा, ये चौथा, तो ये हो गया सिंपल बार डायग्राम, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा है, it is used to compare two or more item related to a variable. एक चीज से रिलेटेड दो आइटम, जैसे हमने बोला कि एज और हाइट इस तरीके से, या एक ही जने से रिलेटेड दो, तो it is used to compare two or more item related to a variable, एक चीज से जुड़े हुए दो आइटम, ठीक है। Data are presented with the help of bars और these are usually arrange according to the relative magnitude of bar. The length of the bar is determined by the value और, और अमाउंट। तो इधर y पे क्या आती है, मैंने आपको बताया y से वैल्यू आता है, और यहाँ पे जनरली क्या आता है, टाइम आता है, ठीक है। तो जितनी वैल्यू होगी बार उतना ऊंचा होगा, ठीक है। जैसे अपन कहें कि जीरो से दस में दस लोग हैं, तो जीरो से दस का बार ये है, ठीक है, जीरो से दस का बार ये है। और कहें कि दस से बीस में बीस लोग हैं तो उसकी हाइट ज़्यादा हो जाएगी क्योंकि उसमें फ्रिक्वेंसी ज़्यादा है। तो इस तरीके से बार की हाइट कम ज़्यादा होती रहेगी, ठीक है। आगे आगे नेक्स्ट क्या कह रहा है वो सुनिएगा।
तो नेक्स्ट है multiple and group by bar diagram. ये क्या है सर? देखो ऐसा है, जैसे अपन ने बोला एक तो ये कर दिया है ना, और एक ये कर दिया, इसके साथ में अपन ने कर दिया ये, ठीक है। तो ऐसे दो डायग्राम बनाए, हर एक कॉम्बिनेशन में दो बनाए, तो उसको कहते हैं मल्टीपल या group by diagram, by, uh, bar diagram, sorry. A multiple and group bar diagram is used when a number of items are to be compared in respect of 2, 3 or more values. तो हमने क्या किया, हर के साथ एक तो ब्लू और एक रेड, तो ये ब्लू कुछ और को रिप्रेजेंट करता है, रेड कुछ और को रिप्रेजेंट करता है, तो ये कंपैरिजन करने के काम आ रहे हैं, राइट। तो इसलिए इस, इस केस में जब आपको कंपैरिजन करना हो तो आप इसका इस्तेमाल करते हैं। ये देखो यहाँ पे भी लिखा है कि डिफरेंट शेड और कलर का इस्तेमाल करते हैं ताकि पहचान आसानी से हो जाए। तो यहाँ पे ब्लू इस्तेमाल कर लिया, यहाँ पे हमने ये कर लिया। कई लोग ऐसे कर लेते हैं, जैसे मान लीजिए ये बनाया तो इसमें एक में तो कर देते हैं ऐसी लाइनें और दूसरे में कर देते हैं ऐसी लाइनें, उससे भी हो सकता है। तो शेड बदल दो या कलर बदल दो ताकि आसानी से कंपैरिजन हो जाए। सब डिवाइडेड और component bar diagram. A component bar diagram is one of which form is dividing a single bar into several component part. कैसे समझिएगा ध्यान से। तो मान लीजिए सर ये है हमारा डायग्राम, ये हमने बनाया बार, ठीक है। अब ये बोला कि सचिन ने टोटल इतने रन बनाए, विराट ने टोटल इतने रन बनाए, ठीक है। अब हमें ये भी बताना है कि ये रन कौन से फॉर्मेट में बनाए गए। तो बोला कि देखो सर ये इतने रन तो बनाए गए टेस्ट फॉर्मेट में, ठीक है, और इतने रन जो बनाए ये बनाए वनडे में, ओडीआई में, ठीक है, और ये जो रन बनाए ये 2020 में बनाए। तो देखो एक ही पार्ट को, एक ही बार को तीन हिस्सों में बांट दिया अलग-अलग में, राइट। ऐसे ही इनका कह दिया कि सर इनके जो है वो टेस्ट में इतने हैं, ओडीआई में इतने हैं, ठीक है, और 2020 में इतने हैं। तो इस तरीके से एक बार के जब हम बहुत सारे टुकड़े कर देते हैं तो पूरा बार तो टोटल वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा है और वो जो टुकड़े हैं वो पर्टिकुलर वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो इसे कहते हैं सब डिवाइडेड या कंपोनेंट बाय डायग्राम, ठीक है। तो single bar represent the aggregate value, ये जो पूरा बार है ये एग्रीगेट वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है, जबकि इसके जो कंपोनेंट्स हैं वो एक पर्टिकुलर वैल्यू को रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, आगे चलिए, percentage sub divided bar diagram. अभी भी तो बात ये थी वो बस, अब क्या करना है, इस बार जो डिफरेंस होगा उसको परसेंटेज में बता दीजिए कि सर ये 40% है, ये भी 40% है और ये 20% है, सिंपल, राइट। तो it consist of one और मोर than one bar where each bar totals 100%, ठीक है, ओके। तो सेम यही है, बस इसमें परसेंटेज में डिनोट कर देना है। तो ये था आपका बार डायग्राम। आगे आइए, आगे आता है तीसरा टाइप का डायग्राम, पाई डायग्राम और एंगुलर डायग्राम भी इसको हम बोलते हैं, ठीक है। पाई डायग्राम का मतलब क्या है? पाई डायग्राम, पाई डायग्राम का मतलब है 180 डिग्री। देखो आपने ये शेप तो देखी है, ठीक है, ये राउंड ले लो ना आप, सीधा सा राउंड। ये कितना डिग्री होता है? 180। अगर इसको ऐसे कर दे तो 180 ऊपर 180 नीचे, राइट। तो हमें अगर किसी चीज को वन थ्री सिक्सटी डिग्री पे रिप्रेजेंट करना है तो उसमें पाई डायग्राम का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो क्या लिखा है? A pie diagram is a circle, is a circle graph which represents total value of its component. तो हमारी जितनी भी टोटल वैल्यू है उसको आप इस पाई चार्ट पे डाल देंगे, ओके। तो अब हमें क्या करना है, देखिए इसको बनाना कैसे है। मुझे एक बात बताइए, अगर मैं आपको किसी चीज से रिलेटेड, जैसे आपको बता दें कि सब इतने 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 मार्क्स आए हैं, टोटल मार्क्स इतने हैं, तो क्या आप इसका परसेंटेज निकाल सकते हैं? जैसे चार पेपर हुए आपके, एक में 18 मार्क्स आए, एक में 90 आए, एक में 70 आए, एक में 84 आए, इतने मार्क्स आए हैं। अब आपको बोलो कि आपके टोटल मार्क्स कितने आए, तो आप जोड़ दोगे सर वन सेवेंटी, टू फोर्टी और दो सौ चालीस और तीन सौ चौदह, राइट। अब आपको पूछा जाए कि बताइए आ, आपके जो मार्क्स आए उनका परसेंटेज क्या है, मतलब आपके टोटल मार्क्स का परसेंटेज क्या है, किस सब्जेक्ट में कितने आए। तो आप बोलोगे सर देखो मुझे टोटल 80 मिले हैं 314 में से इंटू हंड्रेड, नाइन्टी मिले हैं 314 में से इंटू हंड्रेड, सेवेंटी मिले हैं 314 में से इंटू हंड्रेड और 84 मिले हैं 314 में से इंटू हंड्रेड। तो बस, तो पता चल जाएगा कि आपके जो 100%, ये आपके लिए क्या है, 314 क्या है आपके लिए 100%, उसमें से किस सब्जेक्ट का कितना हिस्सा है, तो वो परसेंटेज में हो जाएगा, ठीक है। अब पर दिक्कत यह है कि हमें जब यहां पे बांटना है तो हमें 100% में नहीं बांटना, हमें बांटना है 360 डिग्री में, क्योंकि ये सर्कल जो है ये 360 डिग्री का है, इसमें बांटना है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे 100% होता है वैसे 360% करना पड़ेगा, ओके। तो अब क्या करिए आप, देखो इसके दो तरीके हैं, मैं आपको बताऊं आसानी से। एक, क्या परसेंटेज ही निकाल लीजिए और 1% इक्वल टू 3.6 डिग्री, ऐसा बोल सकता हूं क्या मैं?
ये 360 डिग्री में बांटना है ना, और परसेंट होते हैं 100, तो एक percent equals to 3.6 degree. तो पहले परसेंटेज निकाल लीजिए, फिर उसको 3.6 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो डिग्री आ जाएगी आपके पास, ठीक है। तो जो आप फिर एंगल बनाते थे बचपन में, तो स्केल की मदद से, जो भी है उसके हिसाब से आप बना दीजिएगा, सिंपल, राइट। तो बस इतना ही ध्यान रखना है। I hope आप समझ गए होंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए आधा आधा हिस्सा है किसी का, तो अपन बोल देंगे सर ये आधा इसका है, आधा इसका है, आ, इसका, लो जी बन गया पाई चार्ट, ठीक है। आपको मैं ये कहूँ सपोज, जैसे बना के देख लो ना, ये रहा एक क्वेश्चन से ही समझ लो, ज्यादा बेटर रहेगा। 120 स्टूडेंट है एक क्लास में, ठीक है। उनको बोला गया कि भैया अपना एक्सपीरियंस आप जो भी लेना चाहें वो ले लीजिए और फिर बताइए। तो फोटोग्राफी में 6 बच्चों का एक्सपीरियंस था, क्ले मॉडल मॉडलिंग में 30 बच्चों का एक्सपीरियंस था, किचन गार्डनिंग में 48 बच्चों का एक्सपीरियंस था, डोल मेकिंग में 12 और बुक बाइंडिंग में 24। अब इसको आपको पाई डायग्राम में डालना है। तो पहले तो टोटल देखिए, टोटल कितने हैं, 120 स्टूडेंट्स। टोटल कितने हैं, 120 स्टूडेंट, मतलब ये हमारा 100% है। 120 हमारा यहाँ पे क्या है, 100% है, ठीक है। या फिर ऐसा कहें कि 120 इक्वल्स टू 100% इक्वल्स टू 360 डिग्री। कुल मिला के 120 बच्चे बोलो, 100% बोलो या 360 डिग्री बोलो, बात एक ही है, ठीक है। अब हमें ये जानना है कि इसमें से कौन कितना, ठीक है। तो 6 डिवाइड बाय 120 इंटू 100 अगर करता हूं तो 5% आता है, राइट। 30 डिवाइड बाय 12 करता हूं, 30 डिवाइड बाय 12 कर लेना फटाफट एक बार, 25% आता है, ठीक है। 48 डिवाइड बाय 12 40% आता है, 12 डिवाइड बाय 12, 120 10% आता है, और 24 डिवाइड बाय 120 इंटू 100 20% आता है। टोटल कर दीजिए 30 और 40 80 100, 100% हो गया, यस। अब इसी को हम डिग्री में बांटना चाहें तो 3.6 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। अगर हम इसको डिग्री में बांटना चाहें तो 3.6 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो 5% मल्टीप्लाई बाय 3.6 तो ये हो जाएगा 18 डिग्री, ठीक है। 25 मल्टीप्लाई बाय 25 कर देता हूं मैं, रुको, 25 मल्टीप्लाई बाय 3.6 तो ये आ जाएगा 90 डिग्री, ठीक है। 40 मल्टीप्लाई बाय 3.6 तो ये आ जाएगा 144 डिग्री, ये आ जाएगा 10 मल्टीप्लाई बाय 3.6 36 डिग्री और 20 72 डिग्री। इसका टोटल करके देख लीजिए 360 डिग्री आना चाहिए, ठीक है। अब आपके पास एक सर्कल है, ठीक है। अब आपके पास क्या है, एक सर्कल है, ठीक है, इस सर्कल में बांट दीजिए। जैसे आ, ऐसा समझिए आप कि थर्टी, आ, ये ले लीजिए clay modelling, clay modelling 90 degree है ना, तो ये लीजिए, ये तो आप बोल दो क्ले मॉडलिंग, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं सर फोटोग्राफी, अट्ठारह परसेंट, अट्ठारह डिग्री है ना, तो ऐसा कर दीजिए, ये फोटोग्राफी हो गया, ठीक है। फिर 144 डिग्री, 144 डिग्री, तो अप्रोक्स, मैं अप्रोक्स बना रहा हूँ, ठीक है, तो ये मैंने बना दिया 144 डिग्री, ठीक है, तो ये हमारा हो गया किचन। फिर बोला 36 डिग्री, 36 डिग्री की बात करते हैं तो ये हो जाएगा हमारा 14 लगभग यहाँ पे, ठीक है, तो ये 36 डिग्री हो गया और इसको बोलेंगे हम डोल, और ये बच गया हमारा 72 डिग्री, इसको बोल देंगे बुक। बस, तो इस तरीके से बन गया पाई चार्ट। तो बस यहाँ पे बना दिया। देखो इन्होंने क्या किया, वही परसेंटेज वाली तरह निकाल के डिग्री में निकाल लिया, 18, 90, 144, 36, 72 और टोटल हो गया 360 डिग्री। इसको डाल दिया तो ये बुक बाइंडिंग ये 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 ये, चलो जी ओके। तो इस तरीके से आपको रिप्रेजेंट करना है। लीजिए <clears throat> ये आपका हो गया presentation of data, diagrammatic presentation of data. इसके बाद एक और टॉपिक बचता है और ये आखिरी टॉपिक है हमारा फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। देखो ये बहुत कॉमन सी बात है, बहुत कॉमन सी बात है, पर इसमें से कुछ एमसीक्यू बनते हैं तो उस पर आपको ध्यान देना है, ठीक है। बाकी तो ये आपने टेंथ इलेवन में पढ़ा हुआ है। देखिए बोल रहे हैं कि जब हम डेटा को अरेंज करते हैं ना तो तीन चीजों की जरूरत पड़ती है, एक वेरिएबल की, एक टेलीमार्क्स की और एक फ्रीक्वेंसी की, ठीक है। वेरिएबल क्या होता है ये इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से वेरिएबल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो वेरिएबल, ध्यान दीजिएगा, जो चीज, ऐसे बोल सकते हैं, जो चीज हर इंसान में अलग हो सकती है उसे बोलते हैं वेरिएबल। जो सेम होती है उसको नहीं बोलते, जो चीज अलग हो सकती है उसे वेरिएबल कहते हैं। क्या लिखा है, any character which can vary, which can vary from one to another, जो एक दूसरे से अलग हो सकती है तो उसे क्या बोलते हैं, वेरिएबल। जैसे एज हमारी अलग अलग हो सकती है तो वेरिएबल है, ठीक है। कलर अलग अलग हो सकता है, वेरिएबल है। हाइट अलग अलग हो सकती है, वेरिएबल है। इनकम अलग अलग हो सकती है, वेरिएबल है। तो यस, जो चीजें अलग अलग हो सकती है एक दूसरे से वो सब क्या है, वेरिएबल है। नाम ही है वेरिएबल, जो वेरी करता हो, वेरी कर सकता है, ठीक है। तो वेरिएबल वही है। आगे आइए, तो आगे सुनिए, for example age, income, height, intelligence, colour वगैरह ये सब वेरिएबल है, ठीक है। अब बात ये आती है कि कुछ वेरिएबल तो ऐसे हैं जिनका मेजरमेंट हो सकता है, मतलब जिनको क्वांटिटी में डाला जा सकता है, और कुछ वेरिएबल ऐसे हैं जिनको क्वांटिटी में नहीं डाला जा सकता। कैसे, सुनिए, एज, एज को क्वांटिटी में डाल सकते हैं, यस, अलग अलग हो सकती है और क्वांटिटी में भी डाली जा सकती है, तो यस, तो एज को डाल सकते हैं, हाइट, हाइट को भी डाल सकते हैं, टेम्परेचर, टेम्परेचर को डाल सकते हैं, ठीक है। अब बात आती है इंटेलिजेंस। इंटेलिजेंस है तो अलग अलग हो सकती है, पर उसको मेजर नहीं कर सकते हम, क्वांटिटी में नहीं डाल सकते कि भैया तेरे में इंटेलिजेंस एक की एक किलो है उसमें इंटेलिजेंट दो किलो है, ऐसा नहीं हो सकता, राइट। तो कुछ को हम मेजर कर सकते हैं और कुछ को मेजर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जिनको हम मेजर कर सकते हैं उनको बोलते हैं हम क्वांटिटेटिव वेरिएबल। उसको क्या बोलते हैं? Quantitative variable. तो वेरिएबल और observation having numerical as possible value are called quantitative, क्योंकि उसकी क्वांटिटी निकाली जा सकती है। और जिन वेरिएबल को क्वांटिटी में डिसाइड नहीं, जैसे प्लेस, तुम कहाँ रहते हो? जयपुर, तुम कहाँ रहते हो? दिल्ली। अब अलग अलग है तो वेरिएबल तो है, पर इसको क्वांटिटी में नहीं डाला जा सकता, तो ये हो जाते हैं क्वालिटेटिव। ये क्या हो जाते हैं? क्वालिटेटिव। तो आपको यहाँ पे ये भी समझना होगा कि क्वांटिटी में जो आ सकता है उसको क्वांटिटेटिव, और जो क्वांटिटी में नहीं आ सकता वो क्वालिटेटिव, राइट। आगे आ जाइए। वेरिएबल दो तरीके के होते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है बताऊं आपको, इसमें क्वेश्चन कैसा आता है सुनिएगा, अभी बताता हूं। पहले सुनिए, वेरिएबल दो तरीके के होते हैं, एक कॉन्टिन्यूअस वेरिएबल और एक डिसकंटिन्यूअस या डिस्क्रीट वेरिएबल। जैसे अपन पढ़ते हैं ना इंडिविजुअल सीरीज, डिस्क्रीट सीरीज और कॉन्टिन्यूअस सीरीज, राइट। तो इंडिविजुअल तो चलो अलग ही हो गया, डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूअस, डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूअस को आपको यहाँ पे पढ़ना है, क्योंकि इंडिविजुअल तो इंडिविजुअल का हो गया, डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूअस कई लोगों के होते हैं और वो एक दूसरे से वेरी करते हैं। Quantity which can take all numerical value within a interval is called continuous. जैसे अपन बोलते हैं ना जीरो से टेन, ठीक है, हम बोलते हैं जीरो टू टेन, तो ये कॉन्टिन्यूअस वेरिएबल है क्योंकि इसमें कई लोगों को शामिल कर लिया गया है। But those variable which can take only a finite number of value are called discrete variable, ठीक है, जिसमें कुछ लिमिटेड वैल्यू ही आ सकती है उसको बोलते हैं डिस्क्रीट, और जिसमें बहुत सारी आ सकती है उसको बोलते हैं कॉन्टिन्यूअस, ठीक है। जैसे एक क्लास में बच्चे अब लिमिटेड ही आ सकते हैं, ऐसे तो नहीं अनलिमिटेड बच्चे आ जाएंगे, तो उसको बोलते हैं डिस्क्रीट वेरिएबल, ठीक है। Number of section in school, school में कितने सेक्शन होते हैं क्लास में, A B C T D E मान लो ज़्यादा ज़्यादा, तो उनको इसलिए इन सबको क्या बोला गया है, डिस्क्रीट वेरिएबल। इस पे एक एमसीक्यू आता है, जैसे बोल देंगे एज ऑफ स्टूडेंट, बताइए जी डिस्क्रीट वेरिएबल है या कॉन्टिन्यूअस है, इस तरीके से, तो ये आपको ध्यान देना है। Okay done. Tally बार, अब टैली क्या है, ये तो बहुत सिंपल सी बात है, इसको मैं आपको ऐसे समझा देता हूं। ऐसा समझिए, हमने, ध्यान से सुनिए, हमने सौ लोगों को बुलाया, सौ बच्चों को बुलाया और सौ बच्चों को कहा कि भैया आपको वोट देना है, ठीक है। वोट किस किस को दे सकते हो, एक दो तीन चार, ये चार लोग हैं, इन चारों में से किसी को भी वोट दे दो आप, ठीक है। अब किसी ने लाइन अपनी पर्ची पे लिखा एक नंबर वाले को वोट, किसी ने लिखा दो नंबर वाले को वोट, किसी ने लिखा तीन नंबर वाले को वोट, राइट, ठीक है। तो सबने वोटिंग कर दी। अब वोटिंग कर दी, अब हमें वोट काउंट करने हैं, तो वोट काउंट कैसे करें, या तो हम सारे पर्चियां अलग करें, जिसने एक को दिया वो, जिसने दो को दिया, जिसने तीन को दिया, जिसने चार को दिया, या तो ऐसे करें, या फिर क्योंकि इसमें गलती हो सकती है कि कोई पर्ची इधर उधर डल गई तो दिक्कत हो जाएगी, तो ज़्यादा बेटर क्या है, हम एक पर्ची उठाएँगे और बोलेंगे ये किसको है, दो नंबर को, तो दो नंबर को एक वोट मिल चुका है, ठीक है। फिर दूसरी पर्ची उठाएँगे, ये किसको है, चार नंबर को, चार नंबर को एक वोट मिल गया, ठीक है। फिर तीसरी पर्ची उठाएँगे, ये किसको है, चार नंबर को, तो इसका मतलब चार नंबर को एक वोट और मिल गया। फिर अगली पर्ची उठाएँगे, ये किसको मिला, चार नंबर को, तो चार को एक वोट और मिल गया, ठीक है। फिर एक पर्ची उठाएँगे किसको, तीन नंबर को, फिर एक पर्ची उठाएँगे चार नंबर को, ठीक है। फिर एक पर्ची उठाएँगे ये किसको मिला, एक नंबर को, फिर दूसरी पर्ची उठाइए किसको मिला, दो नंबर को, तीसरी पर्ची उठाइए किसको मिला, चार नंबर को। तो चार नंबर को क्योंकि चार ऑलरेडी मिल चुके हैं तो क्रॉस लाइन कर देते हैं, तो ये पाँच का एक बंडल हो जाता है, राइट। तो ऐसे ही चलता रहेगा। अब फिर से चार लाइनें आएँगी, पांचवी लाइन आएगी तो फिर से कर देंगे। तो इनको क्या बोलते हैं, टैली बार। टैली कर रहे हैं हम, मिला रहे हैं, मैच कर रहे हैं ना, तो उसके लिए टैली बार लगा रहे हैं। तो इस तरीके से एक लाइन का मतलब एक, दो लाइन का मतलब दो, तीन लाइन का मतलब तीन, चार लाइन का मतलब चार, और पाँच लाइन का, और साथ में चार लाइन और एक क्रॉस का मतलब पाँच। तो इस तरीके से इनको क्या बोलते हैं, टैली बार्स, ताकि काउंटिंग करने में आसानी रहे, उसमें गड़बड़ ना हो, ठीक है। ओके, आगे आ जाइए सर। फ्रीक्वेंसी, अब फ्रीक्वेंसी क्या होती है, देखो देखो फ्रीक्वेंसी का मतलब है कि कोई नंबर कितनी बार रिपीट हो रहा। तो सर टेली बार में और फ्रीक्वेंसी में मतलब फर्क है क्या? हाँ, देखो क्या फर्क है। टेली बार लाइनों में आता है जबकि फ्रीक्वेंसी नंबर में आती है। तो मान लो मैं ऐसे लिख दूँ कि यहाँ पे कितनी लाइनें हैं, पाँच छः सात आठ, तो मैं लिख दूँ आठ, तो ये बन गई फ्रीक्वेंसी। चार की फ्रीक्वेंसी कितनी हो गई, आठ, मतलब चार नंबर कितनी बार आया। फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है आवर्ती, मतलब रिपीटेशन, कोई नंबर कितनी बार रिपीट हुआ। तो हम बोलते हैं चार नंबर आठ बार आया, तो अब चार की फ्रीक्वेंसी कितनी हो गई, आठ हो गई, राइट। तो इसको बोलते हैं frequency. The number of times, क्या लिखा है, the number of time in observation occurs, उसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी। सिंपल सी बात है, राइट। अब जिन जिन डिस्ट्रीब्यूशन में हमने पढ़ा ना, इंडिविजुअल सीरीज, डिस्क्रीट सीरीज और कंटिन्यूअस सीरीज, तो इंडिविजुअल में तो फ्रीक्वेंसी होती नहीं है, तो डिस्क्रीट और कंटिन्यूअस जो है इनको फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन भी बोलते हैं, ठीक है, इनको फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन भी बोलते हैं। ओके, तो डिस्क्रीट और ग्रुप बोल दो या कंटिन्यूअस बोल दो, इनको डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के नाम से भी हम जानते हैं। बनाने के लिए इसमें भी वेरिएबल होना चाहिए, टेलीमार होने चाहिए और फ्रीक्वेंसीज होनी चाहिए, हो जाएगी फ्रीक्वेंसी तो। लीजिए बताइए, यहाँ तक कोई दिक्कत है तो बोलिए।